डूडी फ्रूट नर्सरी हमारे यहाँ पर किन्नू, माल्टा, अमरूद व हर प्रकार के फलों के पौधे तैयार मिलते हैं। यहाँ पर हाईटेक इजरायल तकनीक द्वारा पौधे तैयार किए जाते हैं। संपर्क करें विकास डूडी, नजदीक बिजली घर, पन्नीवाला मोटा, जिला सिरसा, हरियाणा। मोबाइल नंबर आठ नौ जीरो एक एक चार छः जीरो जीरो छः आठ पाँच दो नौ जीरो पाँच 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 एक।
नमस्कार, मैं हूं प्रमोद और आप देखना शुरू कर चुके हैं The Sadaknama डॉट कॉम। इस वक्त मैं मौजूद हूं सिरसा में, सिरसा के लघु सचिवालय में इस वक्त मौजूद हैं। और जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि पिछले 12 दिनों से सिरसा जिले के जो 15 गांव हैं उनका धरना है वो लघु सचिवालय में चल रहा है। और इन गांव की ये मांग है कि, कि इन गांव में 3 जो है खरीफ चैनल है वो दिए जाएं। हालांकि मुख्यमंत्री की घोषणा थी, लेकिन इस घोषणा पर जो है काम नहीं हुआ और उसको लेकर के अब गांव के लोगों ने कड़ा रुख अपनाया है। लघु सचिवालय में पिछले 12 दिनों से धरना दे रहे हैं। हालांकि इस पूरे मामले को लेकर के मुख्यमंत्री, अ, के जो स-, अ, सलाहकार हैं भारत भूषण भारती, वो भी, अ, सिरसा पहुंचे हैं। उनके समक्ष जो है मीटिंगों का दौर चल रहा है और हमारे साथ किसान हैं, हम उनसे चर्चा करते हैं कि वो इस मामले को लेकर के क्या कहते हैं। सर, क्या कुछ कहना चाहेंगे, जिस तरह से पिछले 12 दिनों से जो किसान हैं वो यहाँ पे लगातार धरने पे बैठे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं, सरकार तक आपकी मांग पहुंची कि नहीं पहुंची, क्या कुछ कहेंगे?
नमस्कार जी।
जी।
सर, 12 दिनों से हम यहाँ पर बैठे हैं, पर अब चलो थोड़ी सी आवाज़ हमारी पहुँची है सरकार तक, जिसके कारण मुख्यमंत्री जी के सलाहकार ओएसडी जी आए हैं, वहाँ पर हमारी कमेटी गई है, तो अभी समाचार आ जाता है कि वो हमारी क्या बात रखते हैं और क्या करते हैं।
जी। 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 जी।
और बाकी हमारा कहना तो ये है कि सरकार को हमारी बात सुननी चाहिए और इसका मसला हल करना चाहिए, क्योंकि हमारे जो ये गांव हैं इनमें वाटर लेवल बहुत काफ़ी नीचा है, पानी पीने को भी नहीं, बहुत मुश्किल से मिल रहा है और उस खेती के लायक तो है ही नहीं, बिल्कुल भी नहीं है।
जी।
जो हमारी ज़मीनें हैं बिल्कुल बंजर हो चुकी हैं, तो खेती यानी कि ख़त्म है। यहाँ से हमारे कुछ लोग तो अब पलायन करने लग गए हैं, जहाँ से जाने लग गए हैं,
यानी कि गांव, गांव खाली होने लग गए हैं, जो किसान हैं वो जा रहे हैं यहाँ से,
यहाँ से जा रहे हैं, क्योंकि खेती खर्चे इतने हैं, खर्चे करके भी यहाँ पर हमें खाने के लिए दाने भी नहीं होते हैं जी। जो भी हमें कणक जो हमारे खाने के लायक नहीं होती तो वो भी हमें यानी कि ख़रीदनी पड़ती है खाने के लिए भी। पर ऐसे हालात हो गए हैं, इस कारण हमारे घर खाली हो रहे हैं, गांव खाली हो रहे हैं, गांव सभी के सभी। इस
तो ये, ये खरीफ चैनल की मांग है वो कितने सालों से उठ रही है सर, क्या कुछ कहेंगे?
ये 20 साल से मांग उठ रही है जी इसकी।
जी।
हाँ, कोई सुनवाई नहीं है। सीएम की घोषणा है फिर भी कोई सुनवाई नहीं है हमारी।
हम्म। अच्छा, कोई सुनवाई नहीं है तो ये आ, कितने गांव को लेकर के ये जो 15 गांव हैं वो पूरी तरह से प्रभावित है, या 15 में से जो डार्क जोन में है वो कितने गांव हैं?
जी। नहीं, पंद्रह के पंद्रह ही है जी, सारे ही है, हाँ टोटली है, हाँ कुछ नहीं है,
जी, यानी कि 15 गांव है वो पूरे डेंजर जोन में है,
पूरे डेंजर जोन में है जी, कुछ नहीं है इसमें, भूमि नहीं अच्छी रही है अब, हाँ जी, खेती योग्य नहीं है वो।
जी जी। तो ये तो ये खरीफ चैनल हैं, ये कहाँ से ottuhead से आने हैं वहाँ पे?
ottuhead से आने हैं जी, तीन तीनों चैनल वहीं से आने हैं।
जी जी, अगर ये आ जाते हैं तो फिर किसान कुछ बच पाएगा?
बच पाएगा जी, बच पाएगा, फिर तो बचेगा ही जी।
जी
हाँ जी जी।
हाँ जी,
ये सर जो खरीफ चैनल्स जो मंजूर हुए हैं ना, उसका ये नक्शा मैं आपको दिखाना चाहूँगा।
जी जी
ये cm और जो हमारा इरिगेशन डिपार्टमेंट है उनका ये नक्शा हमारे ज़मींदारों को दिया हुआ है। इसमें ये आप देख सकते हो, ये धिंगतानिया खरीफ चैनल जो है उसका ये इन्होंने जो एरिया है वो सारा इसमें मेंशन किया हुआ है। उसके बाद जो भंभूर सलारपुर माइनर है उसका ये अलग से दिया हुआ है जी। तो ये नक्शा ये इरिगेशन डिपार्टमेंट से हम लेके आए हैं, जो कि सरकार ने मंजूर करा हुआ है और इसका बजट भी मंजूर हुआ हुआ है, लेकिन अभी पिछले मतलब cm अनाउंसमेंट होने के बाद भी इसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हुई है। अब आज हमारी जो कमेटी है उनकी मीटिंग ले रहे हैं, अपने ओएसडी साहब आए हुए हैं cm के, वो पिछली बार भी आए थे, उस टाइम भी उन्होंने डीसी साहब को स्पेशल फ़ोन करके बोला था भी आप इस पर कार्रवाई करो, लेकिन प्रशासन ने इसके ऊपर अभी तक कोई कार्रवाई नहीं करी है जी।
हाँ जी आ, सर क्या कुछ कह रहे थे, आ, जिस तरह से अगर इस पूरे मामले में अगर मसला नहीं निकलता है तो गांव के लोग हैं वो कड़ा रुख अपनाएंगे आगे कि किस तरह से बाइकाट भी हो सकता है चुनाव का या किस तरह?
बिल्कुल हम अपनाएंगे।
जी।
हमारा जो वाटर लेवल है 300 पार कर चुका है, जो कई अलग अलग गांवों का होगा, हमारा 350 तक पहुंच गया, ठीक है जी।
जी जी जी,
उसके बाद जो नीचे पानी है बिल्कुल कड़वा है, जहर की, जो भूमि के लिए बिल्कुल बेकार पानी है।
ठीक नहीं है,
हमारी ज़मीनें बिल्कुल बेकार होती जा रही हैं। हम बिल्कुल ghggar नदी जो हमारे पास से गुजरती है उसके बिल्कुल पास बैठे हैं, कितना का फासला है, पानी तो दूर तक पहुंच गया लेकिन हमारे तक यहाँ नहीं पहुंचाया गया नज़दीक तक। हमारी पूरी ये डिमांड है कि हमारे को ये पानी दिया जाए। सरकार के लिए कुछ भी नहीं है, अगर सरकार करना चाहे तो कुछ भी ये काम नहीं है। बिल्कुल की हुई है, हम सब कुछ किया हुआ है, लेकिन ये इधर ध्यान नहीं अभी दे रहे हमारी तरफ।
मुख्यमंत्री ने घोषणा भी की हुई है जी।
हम बिल्कुल, हमारा कोई और धंधा तो है नहीं, कोई हम बिजनेसमैन नहीं है, किसानी करते हैं, छोटे मोटे जो भी लोग हैं, कोई बड़ा किसान है कोई छोटा किसान है, लेकिन पानी जो है हमारा बिल्कुल बेकार हो चुका है, हमारी ज़मीनें बेकार हो चुकी है, हमारी कोई खेती में कोई लाभ नहीं है, मसला नहीं रखी
मसला हल नहीं होता है तो फिर फिर अगला कदम क्या होगा किसानों का?
फिर तो वो एक ही है जी, बाईकाट करेंगे।
जी, जी, बाइकाट किसका?
ये इलेक्शन के चुनाव का जो इलेक्शन आगे आने वाला है उसका बाइकाट करेंगे, किसी को गांव में घुसने नहीं देंगे, किसी कर्मचारी को घुसने नहीं देंगे, बेटियां तक हम नहीं रखने देंगे। हम करें क्या? हम भी सरकार के सर,
ये बाइकाट वाला निर्णय है, ये सारे गांव के लोग लेंगे या टोटल लेंगे?
ये सभी लेंगे, हम सभी लेंगे, कोई एक आधा काम नहीं लगे, एक आदमी नहीं नहीं होता तब लेंगे ना।
अगर मसला हल होता नहीं होता है तब तब करेंगे जी। अब अभी बातचीत के रास्ते खुले हैं,
हो सकता है उससे, हो सकता है उससे पहले सरकार हमारा मसला हल कर दे। सरकार के लिए ये कुछ काम मुश्किल नहीं है, सरकार आज चाहे तो कर दे। आज हमारे माननीय मुख्यमंत्री के ओएसडी आए हुए हैं, शायद कोई ना कोई मसला निकाल जाए तो हम तो उनका धन्यवाद करेंगे अगर आज मसला निकाल के जाते हैं। 29 तारीख के हम यहाँ बैठे हैं तो उनको सुननी चाहिए हमारी आवाज़।
जी। तो 29 तारीख तक कोई प्रशासनिक अधिकारी कोई आए आपके पास? कोई बात जी,
कोई खास, कोई खास नहीं आया जी, कोई हमारी इतनी खास डिमांड नहीं जा रही, नहीं, नहीं, नहीं सुनी जा रही।
कोई ज़्यादा डिमांड नहीं सुनी नहीं जा रही
और।
हाँ जी,
एसडीएम साहब ने अभी तीन दिन चार दिन पहले पीछे यहाँ मीटिंग ली थी, हमारे कुछ किसानों को यहाँ बुलाया था, लेकिन उस मीटिंग में भी उनकी तरफ से कोई हमें मतलब ठोस जवाब नहीं दिया गया। वही है जी, जुमलेबाजी चल रही है, मतलब जो कभी कोई मीटिंग ले लेता है, कभी कोई मीटिंग ले लेता है, लेकिन जो एक्शन होना चाहिए, काम धरातल पे जो काम होना चाहिए वो स्टार्ट नहीं हो रहा। हाँ जी, मेन दिक्कत ये है भी ज़मीन एक्वायर करके इसका काम स्टार्ट किया जाए। ज़मीन एक्वायर करने की जो प्रोसेस है उसके ऊपर कोई फो-, कोई वर्क नहीं कर रहा। दिक्कत सबसे बड़ी ये है भी किसान ये कहते हैं भी इन तीनों चैनल्स का जो धरातल पे काम होना चाहिए वो कोई करके राजी नहीं है, ना उसमें इरिगेशन डिपार्टमेंट आगे आ रहा है, ना डीसी साहब कोई एक्शन ले रहे हैं। हालांकि अगर इसको किया जाए तो ये कोई लंबा चौड़ा काम नहीं है, इसको विद इन फाइव डेज़ भी आप कंप्लीट कर सकते हो जो प्रोसेस है इसका, क्योंकि सब कुछ ओके हुआ पड़ा है, सिर्फ ज़मीन अक्वायर करने का ही एक्शन देना है और किसानों को ये बोलना है भी हम यहाँ से ये ओके कर रहे हैं जी। लगभग सेवेंटी फाइव परसेंट ज़मींदार इसमें ज़मीन देने के लिए एग्री हैं जी, तैयार एग्री हैं। लेकिन दिक्कत वही है भी इसमें जो कलेक्टर रेट पहले जिस टाइम ये पास हुए थे, प्रोजेक्ट पास हुए थे, उस टाइम कलेक्टर रेट यहाँ पे जो था उस, उस टाइम ज़मीन देने के लिए ज़मींदार तैयार थे। अब उसमें पाँच साल छः साल का गैप आ गया। अब आज ज़मीन के रेट वहाँ पे तीन से चार गुना बढ़ चुके हैं जी, और कलेक्टर रेट वही है। तो सरकार जो कहती है अभी आप कलेक्टर रेट पे ज़मीन दो, ज़मींदार कलेक्टर रेट पे ज़मीन देने के लिए तैयार नहीं है। हम ज़मीन जो देने के लिए तैयार हैं वो आज जो मार्केट रेट है हाँ वो दे।
वो दे।
अभी हमारे पास एक पीछे एक छोटी सी बात भी है जी भी सरकार ने कोई पांच सर्वेयर इन्होंने तैयार किए हैं, जो रोड जहाँ से कोई रोड निकलता है या कोई नहर निकलती है या कोई इस तरह के खरीफ चैनल्स निकलते हैं तो उसकी पैमाइश का काम करवा रहे हैं भी उस एरिया में क्या रेट है, उसके हिसाब से सरकार एक कमेटी बना रही है कि उस पर वो, अ, एकड़ वाइज क्या रेट देना चाहते हैं। तो अभी आज मीटिंग चल रही है जी, ओ I D C साहब आए हुए हैं यहाँ पे, तो उसमें देखते हैं क्या नतीजा निकलता है जी। उसके फिर बाद आगे जो हमारी कमेटी फैसला लेगी वो हमारे पंद्रह गाँव उसको फॉलो करेंगे।
हाँ जी,
हाँ जी सर, ये यही यही है।
बस यही है कि अगर ना मसला हल हुआ तो फिर कोई कड़ा रुख अपनाया जाएगा।
अगर ये मसला हल नहीं होता तो हम पंद्रह के पंद्रह गांव सब सभी पार्टियों का बाइकाट कर देंगे।
बाइकाट करेंगे।
हाँ जी, हम।
धन्यवाद। तो आपने सुना कि किस तरह से जो किसान हैं वो पिछले 12 दिनों से लघु सचिवालय में डेरा लगाए बैठे हैं और किसान यहाँ पे डटे हुए हैं, लेकिन इनका मसला हल है वो नहीं किया जा रहा। लंबे समय से किसान है ये मांग कर रहे हैं कि उनको ottuhead से खरीफ चैनल दिया जाए, धिंगतानिया खरीफ चैनल। उसके बाद जो है उसकी शाखाएं दो और है जिनमें 15 गांव है वो सिंचित हो सके, जो डार्क जोन में जा चुके हैं, यानी कि डेंजर जोन में जा चुके हैं। 500 फीट जो है पानी है वो वहाँ पे बनता है और वो भी जो है ज़मीन के लिए, यानी कि ज़मीन को उपजाऊ नहीं कर सकता, पानी काफ़ी बेहद ख़राब है।
प्रमोद जी यहाँ पे एक।
और आपने देखा होगा कि पिछले दिनों जब बाढ़ आई थी तो पूरे के पूरे कई गांवों की जो ज़मीनें हैं वो बर्बाद हो गई थी, तबाह हो गई थी और पानी है वो राजस्थान और आगे पाकिस्तान तक चला गया था। तो ये गांव के जो लोग ये कह रहे हैं कि जो पानी है वो इस पानी से जहां दूसरों की फसलें बर्बाद न हो, ये पानी उपजाऊपन बढ़ा दे इस इलाके का, ताकि यहाँ के किसानों की जो रोज़गार है वो भी चलता रहे, रोटी है वो भी चलती रहे और यहाँ का जो जीवन बसर है वो भी चलता रहे, ताकि किसानों को यहाँ से पलायन ना करना पड़े। क्योंकि किसान हैं वो यहाँ से अपनी ज़मीनें बेच करके, सस्ते भाव में अपनी ज़मीनें बेच करके और दूसरी जगहों पे जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है बिल्कुल ही ज़मीन है वो बर्बाद हो चुकी है, फसलें नहीं हो पा रही है, यानी कि खाने के लिए गेहूं भी उनको जो है दूसरे गांव से उनके रिश्तेदारों तक को लाना पड़ता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को आप शेयर जरूर कर दीजिए, कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय जरूर दीजिए कि इस, इस पूरी वीडियो को लेकर के आप क्या सोचते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।